Hello everyone, welcome back to my channel. तो आज मैं unboxing करने जा रही हूँ Veggie Clean की। और ये जो है, जब मैं एक्चुअली जब से कोरोना हुआ तब से लोग जो है सब्ज़ी और fruits वगैरह बहुत ही ज़्यादा कोशिश करते हैं कि उसको अच्छे से वॉश करें, सोडा में या ना नमक के पानी में या गर्म पानी में बहुत लोग वॉश करते हैं। इसके अलावा एक और चीज़ आई है, वो है Veggie Clean. और ये मैंने फ़र्स्ट टाइम ऑर्डर करके मंगाया है और मैं आपको इसका review और इसको कैसे यूज़ करते हैं उसका तरीका मैं आपको बताऊंगी। तो ये बेसिकली होता है कि जो भी vegetables वगैरह में या fruits में जो भी जर्म्स या केमिकल्स या वैक्सेस होते हैं उनको ये अच्छे से क्लीन करता है, उनको अच्छे से साफ़ करता है। इसमें आप fruits वगैरह भी, फल वगैरह भी धो सकते हैं और आप vegetables भी धो सकते हैं। और इसका कॉस्ट है लगभग नाइन्टी नाइन रुपीज़। तो इसको कैसे यूज़ करते हैं उसका तरीका भी इसी बॉटल में लिखा हुआ होता है, पर आपको मैं आ, आ, करके दिखा दूंगी कि इसको कैसे यूज़ करते हैं। तो इसको यूज़ करने के लिए क्या करना होता है, हमें दो लीटर पानी में एक ढक्कन जो इसकी कैप है उसको फिल करके पूरा भर के एक ढक्कन उसमें दो लीटर पानी में डालना होता है। और जिस हिसाब से आपको सब्ज़ी या fruits जैसे भी आपको वॉश करने हैं उसके अकॉर्डिंग आपको पानी लेना। मैं आपको यहाँ पर थोड़े से सब्जी, थोड़ी सी सब्ज़ी वॉश करके आपको डेमो दिखा रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने लिया हुआ टमाटर और इसके अलावा मैं थोड़ी सी यहाँ पे डालूँगी भिंडी। और ये दो लीटर पानी है उसमें मैंने एक ढक्कन डाला हुआ है। और इसको करना क्या है कि इसको आपको पाँच मिनट के लिए इसमें जो है ऐसे ही छोड़ देना है। सब्जी या फल जो भी आप इसमें वॉश कर रहे हैं उसको आपको इसको पाँच मिनट के लिए धो, इसको छोड़ देना है इसी सोल्यूशन में। और अगर आप ज़्यादा क्वांटिटी में आपको धोना है या सब्ज़ी वगैरह ज़्यादा है या फल ज़्यादा है तो आप उसको उसी हिसाब से आप पानी ले सकते हैं। अगर आपने चार लीटर पानी लिया तो आप दो ढक्कन इसमें दो कैप इसकी फुल करके डाल सकते हैं। तो आप पानी जो है उस हिसाब से ले सकते हैं। और पाँच मिनट तक इसको ऐसे ही जो है इसी पानी में इसको पड़ाने देंगे। और पड़े रहने के बाद क्या करेंगे कि जो सब्ज़ी हमने इसमें डिप करके डाला हुआ है, जो भीगा हुआ है, उसको उसका जो है एक एक जो सब्ज़ी है उसको निकाल करके उसको हम हाथों से रब कर देंगे थोड़ा सा, ताकि उस पर जो भी डर्ट या केमिकल्स या वैक्स जो भी है वो निकल जाए। तो इस तरीके से आपको क्या करना है, पाँच मिनट के बाद सब्ज़ी को हाथों से थोड़ा सा रब कर देना है ताकि वो अच्छे से क्लीन हो जाए। अगर आप fruits वगैरह मोस्टली होता है कि जैसे सेब वगैरह होते हैं तो उस पर वैक्स का कहते हैं कि वैक्स की कोटिंग होती है जो भी, तो जो वैक्स वगैरह होती है वो सब रिमूव हो जाती है इसमें डालने से। और आप इसको ऐसे ही थोड़ा सा जितने भी सब्ज़ी के पीसेस हैं उनको आप अच्छे से थोड़ा सा रब कर दीजिए, रगड़ दीजिए।
और उसके बाद आपको क्या करना है, उसके बाद आपको इसमें जो है रनिंग वाटर में, टैप वाटर में या नल के नीचे जिसे कहते हैं, आप इसको अच्छे से वॉश कर लीजिए। और अगर आपके पास बकेट है वो वाली तो आप उसमें डाल सकते हैं। तो इसमें मैंने देखिए पानी टैप वाटर का भर लिया और उसको अच्छे से मैंने वॉश कर लिया, अच्छे से वॉश कर रही हूँ और उसका पानी मैं फिर से निकाल देती हूँ ताकि जो है साफ़ पानी फिर से भर सकूँ। और क्योंकि मेरे पास अभी वो वाली बकेट नहीं जिसमें नीचे से पानी निकल जाता है, तो अगर वो होगी तो आपका बहुत इजी काम हो जाएगा। और इसको कम से कम तीस सेकेंड तक, यानी कि तीन से चार बार आप अच्छे से पानी से धो लीजिए। धोने के बाद जो है ये देखिए इस तरीके से ये साफ़ हो जाती है और आप सब्ज़ी बिल्कुल आपकी क्लीन हो जाती है। तो ये था आज का मेरा वीडियो जो मैं आपसे शेयर करना चाह रही थी। मैं अपना पर्सनल एक्सपीरियंस आपको बताना चाह रही थी। तो I hope आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा और अगर पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और सब्सक्राइब कर दीजिए। तब तक के लिए धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।